बची हुई इस लेस का इस्तेमाल करके आज मैं आपके साथ लटकन का एक बहुत ही सुंदर और बहुत ही आसान सा डिज़ाइन शेयर करूँगी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले इस लेस में से मैं ये हाफ सर्कुलर शेप्स को काट के अलग कर लूँगी। दो लटकन्स बनाने के लिए हमें दो हाफ सर्कुलर शेप्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरह से एक हाफ सर्कुलर शेप काटने के बाद मैंने इसके साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को काट दिया है। अब अगर आपको ज़रूरत पड़े तो आप लाइटर या कैंडल की मदद से साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक के छोटे छोटे धागे बर्न भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने रेड कलर के छोटे छोटे स्क्वायर पीसेस काट लिए हैं क्योंकि मेरा सूट भी रेड कलर का ही है। आप जिस भी कलर के सूट पर लटकन लगाना चाहते हैं उसी कलर के आप छोटे छोटे स्क्वायर पीसेस काट लीजिएगा और फिर इस तरह से फोल्ड करके छोटे छोटे triangles बना लीजिएगा। ये देखिए, इस तरह से सभी triangles बनाकर हमें रेडी कर लेने हैं। इन triangles का साइज़ आप चाहें तो थोड़ा बड़ा या इससे थोड़ा छोटा भी बना सकते हैं। तो जिस भी साइज़ का आपको लटकन रेडी करना है उस हिसाब से इन triangles को भी आप बड़ा या छोटा कर सकते हैं। तो इस तरह से सभी triangles को मैंने बनाकर तैयार कर लिया है और अब हम इन्हें काट के अलग कर लेंगे इस तरह से। अब इस तरह की एक किरण वाली लेस मैंने ली है जो कि बाज़ार में बहुत इजीली हर कलर में आपको मिल जाएगी। अब इसके ऊपर से मैंने एक्स्ट्रा लेस को काट दिया है और सिर्फ नीचे का जो किरण वाला हिस्सा है सिर्फ उसी को मैंने यूज़ किया है इस डिज़ाइन में। अब इन triangles को हमें इस तरह से इस लेस की किनारी पर रखना है और सिलाई लगा देनी है। ये देखिए, बिल्कुल साथ साथ मैं इन triangles को रख रही हूँ और इस तरह से सिल रही हूँ। वैसे इन triangles की जगह पे आप डोरी लूप्स भी लगा सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर triangles लगा रही हूँ वैसे वैसे आप छोटे छोटे डोरी लूप्स बनाकर भी लगा सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से सभी triangles को मैंने अटैच कर लिया है और अब ये जो हाफ सर्कुलर शेप मैंने काट के रखी थी इसे मैं इस तरह से इसके ऊपर अटैच करूँगी। ये देखिए, इस तरह से हमें गोल घुमाते हुए इस लेस को हाफ सर्कुलर शेप के साथ अटैच करना है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को हमें यहाँ से काट देना है। ये देखिए, और अब जो भी डोरी आपको यूज़ करनी है वो आप इस तरह से बीच में रखिएगा और इस तरह से इसको फोल्ड कर लीजिएगा और सिर्फ एक सिलाई अब हमें इसकी किनारी पर यहाँ लगानी है और अब एक्स्ट्रा लेस को हमें काट देना है।
इस तरह से। अब हम इसको सीधा करेंगे और एक सिंपल और सुंदर सा लटकन हमारा बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए, कितना प्यारा सा ये लटकन बनकर तैयार हुआ है। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह का लटकन और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये डिज़ाइन कैसा लगा। अगर आप चाहें तो इस तरह के लटकन कपड़े से भी बना सकते हैं। कपड़े से इस तरह की हाफ सर्कुलर शेप्स बहुत इजीली बन जाती हैं और अगर आपको कपड़े से इस तरह के लटकन बनाने का वीडियो देखना है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो गाइज़ आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Bye bye.